दोस्तों, इस वीडियो में हम पूछेंगे जीके का 10 मजेदार सवाल, प्रत्येक सवाल के लिए मिलेगा आपको 5 सेकंड सोचने के लिए। तो अभी तक हमारे जीके होम स्टडी को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन घंटी को दबा करके रखिए कि कोई भी नया और ताज़ा जानकारी जो है डॉक्टरी वाला आप लोगों के पास तक डायरेक्ट मिलती रहे। तो चलिए इस कमाल की वीडियो को हम अभी और इसी वक्त शुरू करते हैं। सवाल नंबर एक, खाना बनाने से पहले क्या करना चाहिए? दोस्तों, अगर आप लोग नहीं जानते हैं तो इस वीडियो को लाइक और इस चैनल पे जीके हम स्टडी पे पहली बार आए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन घंटी को दबा करके रखिए कि कोई भी नया और ताज़ा जो जानकारी है आप लोगों के पास तक डायरेक्ट मिलती रहे मेरे भाई। दोस्तों, इसका सही आंसर है खाना बनाने से पहले सब अनाज की और सब्जी की जांच करना चाहिए। दोस्तों, प्रदूषण के कारण या जितना भी दवाई छिड़काव के कारण वो जो खाना होता है वो बेकार हो जाता है, इसीलिए कभी भी जांच करके खाना बनाना चाहिए और सोच समझ करके खाना चाहिए। खाने से बहुत प्रकार की बीमारी हम लोग के शरीर में उत्पन्न हो जाती है। सवाल नंबर दो, सब्जी बनाने से पहले क्या करना चाहिए? दोस्तों, अगर आप लोग नहीं जानते हैं तो इस वीडियो को लाइक और इस चैनल पे जीके हम स्टडी पे पहली बार आए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन घंटी को दबा करके रखिए कि कोई भी नया और ताज़ा जो जानकारी है आप लोगों के पास तक डॉक्टरी वाला मिलती रहे। दोस्तों, इसका सही आंसर है कभी भी सब्जी बनाना है तो सब सब्जी की जांच करना चाहिए और बाजार से ले आकर के पहले धोना चाहिए। जो लोग नहीं धो करके और बनाते हैं, जांच करके नहीं बनाते हैं, वो सब सब्जी खाने से बीमारी होती है, लकवा फालिस की। इसीलिए दोस्तों, कभी भी खाना बनाना है तो किसी प्रकार से बनाना है तो सोच समझ करके बनाना है। तो दोस्तों, इन सभी बातों को समझते हुए इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन घंटी को दबा करके रखिएगा कि कोई भी नया और ताज़ा जो डॉक्टरी वाला वीडियो है वो आप लोगों के पास तक डायरेक्ट मिलती रहे। सवाल नंबर तीन, चीनी खाने से पहले क्या करना चाहिए? दोस्तों, अगर आप लोग नहीं जानते हैं तो इस वीडियो को लाइक और इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन घंटी को दबा करके रखिए कि कोई भी नया और ताज़ा जो जानकारी है डॉक्टरी के बारे में आप लोगों को डायरेक्ट मिलती रहेगी और आपकी बीमारी जो है वो छुटकारा पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। दोस्तों, इसका सही आंसर है चीनी खाने से पहले चीनी की जांच करवाना चाहिए। दोस्तों, जो लोग चीनी जांच करके नहीं खाते हैं उसमें बहुत खाद खरीद दे करके जो गन्ना है वो उपजाई जाती है, वो बाजार में बिकता है, तो उस चीनी को जांच करके खाना चाहिए। बहुत सभी लोग हैं कि यूरिया की मात्रा बहुत ज़्यादा दे देते हैं, वही चीनी जो होता है वो बाजार में आता है और बिकता है, तो हम लोगों को बहुत सारी बीमारियां होती है। सवाल नंबर चार, जमीन की कमी हो जाए तो क्या करना चाहिए? दोस्तों, अगर आप लोग नहीं जानते हैं तो इस वीडियो को लाइक और इस चैनल पे जीके हम स्टडी पे पहली बार आए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन घंटी को दबा करके रखिए कि कोई भी नया और ताज़ा डॉक्टरी के बारे में आप लोगों को जानकारी हमेशा हमेशा के लिए मिलती रहे।
दोस्तों, इसका सही आंसर है जमीन जब भी जमीन की बदलाव करना चाहिए और चढ़ाव उतराव उसको बनाना चाहिए। ऐसे करने से जमीन जो है वो बड़ा हो जाता है। ऐसे जो लोग नहीं करते हैं वो हमेशा हमेशा के लिए दुखों के घेरे में पड़े रहते हैं। दोस्तों, ज़्यादा जनसंख्या हो जाने के कारण ज़मीन जो है वो बहुत कम हो जाती है, तो उसको दिमाग से काम लेना पड़ता है। सवाल नंबर पाँच, हम लोग गरीब क्यों हैं? दोस्तों, अगर आप लोग नहीं जानते हैं तो इस वीडियो को लाइक और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, तो जितना भी जानकारी जो है आप लोगों के पास तक डेट मिलती रहेगी और आप लोग दुखों के घेरे से हमेशा के लिए छुटकारा पाएंगे। तो दोस्तों, इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों, इसका सही आंसर है बुद्धि के बिना हम लोग गरीब हो जाते हैं। दोस्तों, सबसे पहले बच्चे लोगों को पढ़ाना चाहिए, लिखाना चाहिए। दोस्तों, जो बच्चा पढ़ा लिखा नहीं होता है वो देश दुनिया में वो कभी भी गरीब बन के रहता है। सवाल नंबर छः, मछलियों का तेल किस काम में आता है? दोस्तों, अगर आप लोग नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक और इस चैनल पे पहली बार आए हैं GK होम स्टडी पे तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन घंटी को दबा करके रखिए कि कोई भी नया और ताज़ा जो जानकारी है आप लोगों के पास तक हमेशा हमेशा के लिए मिलती रहे। दोस्तों, इसका सही आंसर है मछली का तेल जो है वो बीमारी में काम आता है। किसी भी बीमारी को वो मछली का तेल जो है वो हटा देता है। दोस्तों, मछली का तेल जो होता है वो शुगर के लोगों को ज़रूर खाना चाहिए। शुगर की जो गोली बनती है उसमें मछली का तेल भी बना रहता है, इसीलिए दोस्तों शुगर के मरीजों को कभी भी मछली खाना आवश्यक जरूरी होती है। सवाल नंबर सात, सात दिन में कितना आइटम खाना बनाकर हम लोगों को खाना चाहिए? दोस्तों, अगर आप लोग नहीं जानते हैं तो इस वीडियो को लाइक और इस चैनल पे GK होम स्टडी पे पहली बार आए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन घंटी को दबा करके रखिए कि कोई भी नया और ताज़ा जो जानकारी है बीमारी के बारे में आप लोगों के पास तक हमेशा हमेशा के लिए मिलती रहे और आप बीमारी से छुटकारा पा सकें। दोस्तों, इसका सही आंसर है सेहत सही रखने के लिए सात आइटम खाना बनवा कर रखना चाहिए सात दिनों में और वो खाना चाहिए। कमज़ोर लोगों को ये सब चीज़ें जो है वो खूब खाना चाहिए। जब हम लोग खाना अच्छा नहीं खाएंगे तो बहुत सारी बीमारियां जो है वो हम लोगों के शरीर में पकड़ लेगा और जकड़ जाएगा, तो हम लोग बीमारी से मर जाएंगे। तो दोस्तों, खान पान पे ध्यान रखते हुए इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और इस चैनल पे पहली बार आए हैं GK होम स्टडी पे तो पहली बार तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन घंटी को दबा करके रखिएगा कि कोई भी बीमारी से आप लोग बच सके।
सवाल नंबर आठ, उड़द की दाल किसको नहीं खाना चाहिए और खाने से मौत हो जाती है? दोस्तों अगर आप लोग नहीं जानते हैं तो इस वीडियो को लाइक और इस चैनल पे GK होम स्टडी पे पहली बार आए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए कि कोई भी बीमारी के बारे में आप लोगों को जानकारी सही सही मिल सके। दोस्तों इसका सही आंसर है उड़द की दाल फलेरिया वाले रोगी को नहीं खाना चाहिए, नहीं तो फलेरिया जोर हो जाती है, आदमी की मौत हो जाती है। और जिन लोगों को सांस फूलता है, अस्थमा है, उन लोगों को उड़द की दाल जो है वो बिल्कुल नहीं खाना चाहिए। जो लोग खाते हैं उनकी मौत तुरंत हो जाती है और सारी बीमारी में पैसा जो है वो लग जाता है। तो दोस्तों इन सभी बातों को ध्यान देते हुए इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और इस चैनल पर पहली बार आए हैं GK होम स्टडी पे तो सब्सक्राइब कीजिएगा। सवाल नंबर नौ, विटामिन ए की कमी से कौन सा बीमारी हम लोगों के शरीर में उत्पन्न हो जाती है? दोस्तों अगर आप लोग नहीं जानते हैं तो इस वीडियो को लाइक और चैनल पे GK होम स्टडी पे पहली बार आए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन घंटी को दबा करके रखिएगा कि कोई भी नया और ताज़ा जो जानकारी है आप लोगों के पास तक हमेशा हमेशा के लिए मिलती रहे और आप लोग जो हैं वो बीमारी से हमेशा के लिए बच करके रहें। दोस्तों इसका सही आंसर है विटामिन ए की कमी जब जाती है तो कमजोरी होता है और आंख अंधा हो जाता है। इसीलिए दोस्तों मीट चाहिए, मछली खाना चाहिए, अंडा खाना चाहिए, दाल खाना चाहिए, घी दूध मलाई जो है वो पनीर वनीर सब मिला करके खाना चाहिए। जो लोग ऐसा नहीं करते हैं उन्हीं लोगों को विटामिन ए की कमी हो जाने के कारण उठना बैठना चलना फिरना ये सब मुश्किल हो जाता है और शरीर में जो है वो पूरा बीमारी जकड़ करके पकड़ लेता है। बाद में दूध खाने से भी ठीक नहीं होती है। सवाल नंबर दस, जिन लोगों को लकवा एक बार मार दिया है उनके लिए क्या-क्या सुविधा उपलब्ध चाहिए? दोस्तों अगर आप लोग नहीं जानते हैं तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा पहले और इस चैनल पे GK होम स्टडी पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा सही सही जानकारी के लिए। दोस्तों इसका सही आंसर है जिन लोगों को किसी भी अंग में लकवा फालिस की बीमारी हो जाती है उनको सबसे पहले लेटरिन की सुबह सुविधा चाहिए, बाद में उसको खाना जांच परख करके उसको खिलाना चाहिए या देना चाहिए, नहीं तो फिर अगर एक बार और मार देगा तो वो आदमी मर सकता है। और दोस्तों हम बताएंगे कि लकवा फालिस की बीमारी क्यों होता है। गड़बड़ सड़बड़ जो खाना होता है वही खाने से होता है और पेड़ पौधा के कारण होता है। इसीलिए सब्जी और अनाज जो है वो जांच करके खिलाना चाहिए और सब लोगों को खाना चाहिए। दोस्तों हमारी ये वीडियो आप लोगों को कैसी लगती है हमें कमेंट जरूर कीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन घंटी को दबा करके रखिएगा कि कोई भी नया और ताज़ा जानकारी जो है आप लोगों के पास तक डायरेक्ट मिलती रहे। Thank you मेरे भाई।